तो मद्रिप्रडेश की राध्भाने भोपाल में इस वक्त काफी तेजी से कुरोना संक्रमन अपने पैरपस आ रहा है 12 दिन में 350 कुरोना संक्रमन मरीज सामने आ गए है भोपाल में इस वक्त जुहांगिराबाद होट स्पोर्च बना हुआ है जहांपार 200 से जादा मरीज पाए गए है भोपाल में 24 घंटे में 24 नए मरीजों की पुष्टी हो गई है महीं मध्यप्रडेश में इस वक्त लगातार जो आंक्रे हैं वो चिंता जनक स्थिती पैदा करते हुए 4000 के करीब मरीजों का आकड़ा पहुँच गया है तो दिखे लोगडाउन जब लगाया गया था तब यहां पर मरीजों की संख्या एकका दुक्का थी लेकिन लोगडाउन तीन पूरा होते होते 4000 के करीब मरीजों की संख्या पहुच गई है समधाता वासू चौरे हमारे साथ जुड़ गए हैं राध्धानी का क्या हाल है क्या संक्रमन के मामले रुकने का नाम इसलिए नहीं ले रहे हैं ताकि लोगडाउन जो है वो तनी सकती से उसका पाला नहीं हो पा रहा है और एक तरीके का हब है भोपाल वहाँ पर अगर संक्रमन नहीं काबू में आ रहा है तो ये एक चिंता जरक स्थिती मज़िप्रदेश के लिए है बिल्कुल रोबिता देखे मज़िदेश की राजधानी है भोपाल तमाम पॉलिटिकल गतविधिया आर्थिक गतविधिया भोपाल के पास में मंडिदीप इंडस्टियल एरिया है गोविनपुरा इंडस्टियल एरिया है तो बड़ा एकनॉमिक हब्दी है और बड़ी जुमार हो गया है तो काफी दिक्कते परिशानिया का सामना जाहिर तोर पर लोगों को करना पड़ रहा है भोपाल के बड़े बाजार है जहां से रोजाना करोड़ों रोपे का व्यापार होता था वो पिछले 50 दिनों से ठप पड़ा हुआ है आला कि अगर भोपाल ग्रीन जनक बात बनी होई है और सबसे बड़ी चिंता इस बात किये है कि अब पूरे मद्प्रदेश का जो सबसे बड़ा कोरोना केंद्र है वो भोपाल का जो जहांगीराबाद इलाका है वो बन चुका है यहां पर दोसों के करीब कोरोना पॉजिटिव मरी जा चुके हैं दस ग् वस्ता हैं वो काफी कड़ी कर दी है सकती बरती जा रहे हैं यह पूरे एरिये को सील कर दिया गया है अब तो और करीब 2000 लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट भी करने के तैयार है ताकि वहां पे जो संक्रमेंट लगातार फैल रहा है उसको काबू पाया जासा कि इसके साथ ह वो लगातार इन पूरी स्थितियों पे नजर बनाये हुएं रोजाना अधिकारियों से फीडबेक ले रहे हैं खुद मुक्यमंतर शिवरासिंग चौहान रोज वल्लब भवन में कोरोना समक्षा को लेकर बैठक भी कर रहे हैं लेकिन बहराल इन सभी गतविनियों के बाव चौहाए जा सकता है कि अभी कोरोना का संक्रमन और बढ़ने वाला है बहुत शुक्री आवासो इस तमाम जानकारी के लिए तो वासो बता रहे हैं कि किस तरह से इस वक्त राजधानी में हालात बने हुए है और तमाम प्रभावी कदम यहां पर उठाय जा रहे हैं ताकि सं पैदा करने वाला